छेड़ा वाला काम करते थे। कपड़ा पकड़ के दिन भर घिसते थे और फोल्डिंग होता था।
हाँ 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 हाँ।
वही वाला काम करते थे। कितना सैलरी मिलती थी? पगार कितनी थी?
चार सौ चार सौ रुपये एक दिन का।
चार सौ रुपये एक दिन का, तीस दिन आप काम करोगे तो बारह हज़ार। तो हेलो दोस्तों, आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है हमारे YouTube channel KAUSHAL MISHRA VLOG में। और आज हम अपने ही गांव में खड़े हैं और जस्ट रोड के बगल एक छोटी सी दुकान है। तो आज उनके बारे में जानेंगे कि एक छोटी सी दुकान में क्या इतनी कमाई हो जाती है कि घर चल जाएगा उससे। तो वही सब जानकारी लेंगे और एक छोटा सा भी शुरुआती business है उसके बारे में जानकारी लेंगे। और जैसे आप सब इधर देख सकते हो कि दुकान अभी जस्ट नई नई खुली है और अब इन्हों बताएंगे कि कितना पूंजी लगाए हैं, क्या कैसे किए हैं कि दुकान क्या इससे इनका घर का खर्चा चल जाएगा जो दुकान खोले हैं, उन्हीं के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। तो वीडियो को तो अभी चाचा जी से बात करते हैं और उनकी मजबूरी समझते, क्योंकि दिल्ली शहर छोड़ के, Gujarat शहर छोड़ के यहाँ पे आए, अपना व्यवसाय शुरू किए हैं। तो चलिए चाचा जी से बात करते हैं। क्या नाम है चाचा जी आपका और कहाँ के हैं आप?
अमरनाथ मिश्रा। यहाँ अरे Gujarat में रहे मिल में।
अच्छा, Gujarat मिल में रहते थे। यहाँ पे गांव आपका बड़ेरी है और पोस्ट घनश्यामपुर।
हाँ हाँ।
अच्छा, Gujarat मिल में आप क्या काम करते थे?
और वही कपड़ा पकड़ के दिन भर खींचते रहे बारह घंटा।
कब छेड़ा वाला काम करते थे। कपड़ा पकड़ के दिन भर घिसते थे और फोल्डिंग होता था, वही वाला काम करते थे।
हाँ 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 हाँ।
कितना सैलरी मिलती थी? पगार कितनी थी?
चार सौ चार सौ रुपये एक दिन का।
चार सौ रुपये एक दिन का, तीस दिन आप काम करोगे तो बारह हज़ार मिलेगी और चार दिन संडे काट दोगे तो भी कट जाएगा। यही से
कहाँ तीस दिन काम करे के मिलता ही नहीं आ रहा। बाईस ड्यूटी, तेईस ड्यूटी, बीस ड्यूटी ऐसे मिल रहा।
देखो, पूरा तीस दिन में काम भी नहीं करने को मिलता था। आठ नौ हज़ार रुपये इनका बनता था महीने का। आठ जो आठ नौ हज़ार रुपये में वहाँ रहने के लिए कितना देते थे?
दो हज़ार,
दो हज़ार रुपये रूम भाड़ा और खाना चार दो छः हज़ार रुपये बचत।
चार हज़ार वो कुछ नहीं का बचत रहा।
दो हज़ार रुपये बचता था। क्या करो, और परिवार वाले से दूर रह के सोलह सौ मीटर, सोलह सौ किलोमीटर दूर रह के आप वहाँ रह के कमाओगे। दो हज़ार रुपये इनका बचता था। और वहाँ पे कैसा जीवन कैसा रहता था?
अरे जीवन क्या रहता था, बेकार ही था।
तो देखिए, जैसे बता रहे हैं बेकार जीवन था और उन, ये उन्होंने यहाँ से आके आप यहाँ व्यवसाय प्रारंभ किए।
हाँ तो हमें भाई साहब बोले तो हम अपन दुकान थोड़ा छोटा मोटा चालू कर दिए।
अच्छा, ये आपके बड़े भाई साहब ने आपको आइडिया दी।
हाँ प्रिंसिपल है हाँ।
अच्छा, आपके बड़े भाई साहब तो प्रिंसिपल सर हैं डिग्री कॉलेज के हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
उन्होंने ही आप इनको बताया कि आप वहाँ से आके यहाँ पे व्यवसाय प्रारंभ करो, आपको वहाँ से ज़्यादा कमाई होगी। और कहीं न कहीं सही बात, यहाँ पे अपने परिवार वालों से भी ये रोज़ मिल ले रहे हैं और अपना दो पैसा कमा भी ले रहे हैं और अपना एक गुमटी खोल के छोटा व्यवसाय भी प्रारंभ किए हैं। आगे चल के ये बड़ा भी करेंगे। और आप क्या क्या सामान बेचते हैं?
अब गोभी, मटर, प्याज, मिर्चा, धनिया, टमाटर, आलू, बाकी ये अगरबत्ती गुटखा मुटका यही सब।
और देखिए इनको जिन जो इन्हों इनको बताएँ कि यही व्यवसाय प्रारंभ किए, वो भी कितना बढ़िया बताएँ कि एक ऐसा चीज़ बता दिए कि आपको रोज़ ज़रूरत पड़ेगी। एक ऐसा व्यवसाय बताए हैं जिसमें हर घर में रोज़ ज़रूरत पड़ती, सब्ज़ी की आपकी रोज़ ज़रूरत पड़ेगी इन्हें। और बिस्कुट टाफ़ी के लिए लड़के रोज़ लोग लड़ाई करते ही करते हैं, आप बिस्कुट टाफ़ी लेके जाएँगे ही लेके जाएँगे, सब्ज़ी आप खान खाने के लिए लेके जाएँगे ले जाएँगे। और ऐसा ही व्यवसाय आप प्रारंभ किए कि इन आपका रोज़ बिक्री हो जाता है।
हाँ।
और और आगे के बताइए, आगे क्या करना है?
अब आगे यही करेंगे और क्या करेंगे।
अब Gujarat बम्बई नहीं जाना है, जो वहाँ जाके खट रहे हैं उनके लिए क्या कहेंगे?
ना नहीं नहीं अब नहीं जा अब उनको हम क्या बताएँ जो हम कर रहे हैं वो भी वही सोचेंगे।
व्यवसाय सोचिए अपना। और अच्छा, आपको जो बताएँ इस business के बारे में, हाँ चाचा जी को जो इस business के बारे में बताएँ उनसे आपको एक बार परिचय कराते हैं और फिर बताते हैं आपको और इनके आगे की क्या क्या यहाँ पे होने वाला है। तो यही दादाजी हैं जो चाचा को बताए हैं कि व्यवसाय के बारे में क्या कैसे करना है, वहाँ से आके व्यवसाय प्रारंभ किए हैं। आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ ये <clears throat> हमारे पास जो है कि एक बार डॉक्टर विनोद कुमार मिश्रा, मैं प्राचार्य हूँ डिग्री कॉलेज में और मैंने मेरा अध्ययन अध्यापन बी एच यू से हुआ है।
पहले आप अपना नाम बताइए।
तो विगत पच्चीस साल से लगभग मैं इस जॉब में हूँ। डिग्री कॉलेज में पढ़ाता था, उसके बाद प्राचार्य के पद पर मैं, मेरा चयन हुआ। तो एक दिन ये आए हमारे पास, कहे कि भाई मैं वहाँ जाता हूँ और अपने परिवार से दूर रह कर के भी और आठ दस हज़ार में मुझे मिलता है और उससे और उसमें जो है कि खर्च हो जाता है, हज़ार दो हज़ार बच जाता है, उससे मैं क्या करूँ, परिवार कितना दूँ। तो मैंने कहा एक काम करो कि छोटी सी गुमटी, कहे हमारे पास पूंजी नहीं है, हमने कहा एक काम करो, एक छोटी सी मतलब गुमटी लेकर के और अपना business यहीं शुरू करो और छोटा business होगा जिसमें जो है कि साग भाजी होगी, जो मतलब है डेली की जो ज़रूरत है उसे मतलब जो है कि गाँव वाले आ, मतलब गाँव वाले आपके दुकान पर आकर के वो साग भाजी खरीदेंगे और उससे जो है कि आपकी आप काम चलता रहेगा, आपको दो सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये प्रतिदिन मिलता रहेगा। भविष्य में आप, आप, आप माने आगे और बढ़ते रहें और खेती गृहस्थी भी अपना देखते रहिए। माने इसमें सुबह शाम विशेष रूप से भीड़ होती है दुकान पर और उसके बाद दिन में तो माने फिर आते हैं तो ये बगल में ज़मीन भी खेत भी इनका है।
हाँ। अच्छा, ये खेत उन्हीं का है, सरसों वाला खेत।
हाँ, खेत हमने कहा इसमें साग भाजी भी लगाइए इसमें और इससे भी आप जो है कि माने कुछ इनकम होता रहेगा।
हाँ। हम्म।
और मतलब परिवार के साथ भी रहिए अब, हैं। और भविष्य में अगर आप पूंजी आपकी बढ़ती है तो इसमें जो है चीनी है, दाल है, चावल है और गुड़ आदि है, हैं, जो जो परचून संबंधित चीज़ें हैं, हैं, उसको आप रख करके आप उसमें अधिक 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 से अधिक जो है कि आप लाभ कमा सकते हैं।
हाँ।
तो कब भविष्य में जो है साल दो साल बाद आप जो है कि सात सौ, आठ सौ, हज़ार रुपये प्रतिदिन कमा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। थोड़ा श्रम करना पड़ेगा और भविष्य में अच्छा खासा इनकम होगा।
हाँ श्रम करना पड़ेगा। हाँ हाँ अच्छा अच्छा हाँ। देखिए मतलब लोग कहते हैं कि बेरोज़गारी है बेरोज़गारी है, बेरोज़गारी नहीं है।
हाँ।
हम हम कितना कर्मशील हैं इस पर निर्भर करता है।
हाँ।
जो अकर्मण्य है, जो कर्महीन हैं, वो बेचारे बने रहते हैं कि हमारे पास कुछ रोज़गार नहीं है, क्या करें।
हाँ।
लेकिन जो कर्मशील हैं हैं और वो कुछ न कुछ करते हैं अपना और अपना अपनी जीविका चलाते रहते हैं, किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहते हैं। हैं उनको आ, मैं देखता हूँ कि तमाम ऐसे लोग हैं कि जो कि दूसरे के ऊपर निर्भर रह करके अपना जीवन जो है ऐसे ही नष्ट कर देते हैं। लेकिन मैंने इनको प्रोत्साहित किया और ये लग गए बेचारे, हैं, लग गए कि चूँकि बहुत क्षमता बहुत नहीं थी इनके पास।
हाँ।
मैंने छो, छो, मैं छोटी पूंजी में दस बारह हज़ार रुपये पूंजी में जो है आप शुरू करिए, तब भी आपको सौ दो सौ रुपये प्रतिदिन का मतलब जो है इनकम होता रहेगा, इससे आपकी आजीविका चलती रहेगी। तो धीरे धीरे आप उसमें बढ़ते बढ़ाते रहिए। ये ज़रूर है, मैंने इनको बताया कि आप जो है जितना पैसा आपको आ रहा है और क्या मतलब कितना सामान है, क्या कर रहे हैं, कैसे रहे और वो उसके उसका हिसाब होना चाहिए।
हाँ।
ये ना हो कि मतलब ठीक है जो आया हाँ हमारा खर्च हो गया और, और कितना सामान आ रहा है, कितना हम पा रहे हैं, दिन मैंने शाम को जो है लाभ देखिए हमको कितना लाभ मिला है।
आय ख़त्म हो जाए। हाँ।
और जो भी खर्च करना है आपको लाभ से ही खर्च करना है, माने पूंजी में आप जो है कि पूंजी को आपको टच नहीं करना है, पूंजी को बचा कर रखना है।
नहीं। अगर आप business कर रहे हैं आपके पास लेखा जो जोखा होना ज़रूरी है।
होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है।
आपका हाँ।
अगर लेखा जोखा नहीं है, आप दसों लाख रुपये लगा दीजिए business में, वो अगर लेखा जोखा नहीं ख़त्म हो जाएगा।
डूब जाएगा। वो डूब जाएगा।
हाँ क्योंकि मैंने मैं मैं कुछ लोगों को देखा हूँ कि अगर उनके पास है माने business पाँच हज़ार मैंने business किया, अगर पाँच हज़ार business किया, उनको लगता है कि सब फ़ायदा ही फ़ायदा है, चलो उड़ाओ कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ। हाँ।
पाँच हज़ार में जो आपने इनकम किया है वो पाँच हज़ार आपका इनकम नहीं है, उसमें पूंजी लगी है।
हम्म, नहीं। हाँ।
आपका इनकम कितना पाँच सौ सात छः सौ सात सौ रुपये होगा।
हाँ।
तो जो भी खर्च करना है आप उसी में से खर्च कीजिए, लेकिन खर्च करते हुए भी उसमें कुछ कुछ बचाइए, जो आपका लाभांश है, लाभांश से कुछ बचाते रहिए, जिससे आपकी पूंजी और बढ़ेगी ना।
पाँच दस रुपये कमाई है तो कम से कम पाँच रुपये तो बचाइए बचाइए।
हाँ बचाइए, जिससे पूंजी आपकी और बढ़ेगी, आपका business और आगे जाएगा, हैं। तो ऐसा करना चाहिए। मैंने इनको प्रोत्साहित किया और बीच बीच में देखता भी रहूँगा इनको कि कैसे क्या कर रहे हैं।
ठीक है।
हाँ।
तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप लोग Comment में ज़रूर बताएँ। और ऐसे चाचा और दादाजी के बारे में क्या कहेंगे जो अभी भी business के बारे में अच्छा खासा सोचते हैं और business.